दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि यूपी बीटीई ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है। इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर का एग्जामिनेशन कब होगा, कब उनको promot किया जाएगा, कब बैक पेपर वाले का क्या होगा, बैक पेपर को कब promot किया जाएगा, स्पेशल बैक पेपर वालों का क्या होगा, कब पेपर संचालित होंगे, सभी चीज़ों के बारे में आज एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से UP BTE Uttar Pradesh board of technical education ने आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया है। यहाँ पर आप जो हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर थोड़ा आपको ब्लर दिखाई दे रहा होगा क्योंकि जब यूट्यूब पे अपलोड होता है तो इसकी क्वालिटी थोड़ी लो हो जाती है। लेकिन हम बता दें कि आपको हम पढ़ के बता देंगे कि टोटल न्यूज़ क्या है, कब सेमेस्टर वर्ष के कितने स्टूडेंट को promot किया जाएगा, यहाँ तक डाटा जो है यूपीबीटीई ने दे दिया है। तो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि फाइनली जो है ये न्यूज़ आपको यूपीबीटीई द्वारा प्रस्तावित है, क्योंकि इससे पहले जो भी न्यूज़ निकलता था दोस्तों वो सारे न्यूज़ न्यूज़पेपर के माध्यम से निकला करते थे, लेकिन आज जो है ये Uttar Pradesh board of technical education ने इस न्यूज़ को दिया है। न्यूज़ में दोस्तों ये लिखा है कि कोरोना वायरस कोविड 19 के प्रसार को रोकने के संदर्भ में प्रदेश की सभी polytechnic संस्थाओं में फेस टू फेस शिक्षण शिक्षण प्रशिक्षण कार्य नहीं हो रहा है। ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति को दृष्टिगत रखते हुए अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के क्रम में शिक्षण प्रशिक्षण कार्य को सुचारू रूप से पूर्ण कराए जाने हेतु कम से कम तीन सप्ताह का समय लगेगा। अतः दोस्तों दिनांक 17 अगस्त 2020 से 5 सितंबर 2020 तक 20 तक समस्त विषयों की शेष शेष पाठ्यक्रमों का पूर्ण कराया जाएगा तथा 7 सितंबर से 12 सितंबर 2020 तक अंतिम वर्ष के छात्रों की लिखित एवं थ्योरी तथा बैक पेपर परीक्षा संपादित कराया जाना निम्नानुसार प्रस्तावित है। यहाँ पर एक चीज़ कंफर्म हो गया कि फाइनल ईयर का एग्जामिनेशन होगा। अब आगे इस वीडियो में यहाँ पर कॉलम बना करके जो समझाया है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बगल क्रमांक, सेमेस्टर, वर्ष, प्रस्तावित कार्य एवं टाइमलाइन, यहाँ पे सभी चीज़ों को जो समझाया गया है इन चीज़ों को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले क्रमांक वन में ये लिखा है कि द्वितीय, चतुर्थ तथा अंतिम सेमेस्टर प्रणाली, प्रथम एवं अंतिम वर्ष प्रणाली, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि दिनांक सत्रह छः दो हज़ार सत्रह आठ दो हज़ार बीस से पाँच नौ दो हज़ार बीस के मध्य फेस टू फेस अध्यापन कार्य करा करके समस्त विषयों की शेष पाठ्यक्रम को पूर्ण करवाया जाएगा। यानी कि आपको छः नौ दो हज़ार बीस तक आपका अभी फेस टू फेस अध्यापन कार्य कराया जाएगा, बिना अध्यापन कार्य के कोई परीक्षा संपादित नहीं होगी। अब यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कॉलम नंबर टू में। कॉलम नंबर टू में आपका ये कह रहा है कि अंतिम सेमेस्टर अंतिम वर्ष लिखित थ्योरी परीक्षा दिनांक सात नौ दो हज़ार बीस से बारह नौ दो हज़ार बीस के मध्य संपादित कराई जाएगी। बैक पेपर, विशेष बैक पेपर परीक्षा आंतरिक मूल्यांकन द्वारा संपादित कराई जाएगी। उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि दिनांक एक सात दो हज़ार बीस से इकतीस सात दो हज़ार बीस के मध्य जो है प्रोजेक्ट का कार्य ऑनलाइन प्रणाली से पूर्ण कराते हुए दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस से पाँच आठ दो हज़ार बीस के मध्य आंतरिक मूल्यांकन तथा दिनांक छः आठ दो हज़ार बीस से चौदह आठ दो हज़ार बीस के मध्य बाह्य मूल्यांकन ऑनलाइन प्रणाली द्वारा पूर्ण कराया जाएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि लिखित थ्योरी का परीक्षा दिनांक भी दे दिया है सात नौ दो हज़ार बीस, बारह नौ दो हज़ार बीस। सभी वर्षों के बारे में बताया जा गया है, तो शुरू से अंत तक वीडियो जरूर देखें। आगे हम आपको बताते हैं। आगे यहाँ पर दोस्तों कह रहा है कि तृतीय, द्वितीय, चतुर्थ, द्वितीय, चतुर्थ तथा अंतिम सेमेस्टर प्रथम वर्ष एवं अंतिम वर्ष वार्षिक प्रणाली। प्रयोगात्मक परीक्षाओं का जो दिनांक है दोस्तों वो एक नौ दो हज़ार बीस से लेकर के पाँच नौ दो हज़ार बीस के मध्य आंतरिक मूल्यांकन के माध्यम से संपन्न कराया जाएगा। यानी कि आपका प्रैक्टिकल जो एग्जामिनेशन है ये आपका इंटरनल नंबर से ही आपको पास करा दिया जाएगा। ये आप कंफर्म हो गए एक बात, द्वितीय सेमेस्टर के स्टूडेंट, चतुर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट और अंतिम सेमेस्टर के स्टूडेंट। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा है। अगला कॉलम नंबर फोर में आपका लिखा है कि द्वितीय तथा चतुर्थ सेमेस्टर प्रणाली प्रथम वर्ष वार्षिक प्रणाली दिनांक सत्रह आठ दो हज़ार बीस से पाँच नौ दो हज़ार बीस के मध्य सेशनल परीक्षा तथा असाइनमेंट पूर्ण कराकर आंतरिक मूल्यांकन किया जाएगा तथा प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर में घोषित परीक्षा फल के पचास फीसदी पचास प्रतिशत अंकों को कैरी ओवर कर समस्त विषयों के अंक प्रदान करते हुए छात्रों को अगले सेमेस्टर में प्रोन्नत किया जाएगा। यहाँ पर ये, ये जो आपका इंफॉर्मेशन है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए है। क्या एक बार फिर से हम पढ़ के बता देते हैं कि सत्रह आठ दो हज़ार बीस से लेकर के पाँच नौ दो हज़ार बीस के मध्य सेशनल एग्जामिनेशन, सेशनल आपको जो फिफ्टी परसेंट मिलेगा और असाइनमेंट आपको जो मिलेगा इसको कंप्लीट करा करके आंतरिक मूल्यांकन किया जाएगा तथा आप जो प्रथम सेमेस्टर और तृतीय, तृतीय सेमेस्टर में, यानी कि जो यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है तो प्रथम सेमेस्टर में, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है तो तृतीय सेमेस्टर में घोषित परीक्षा फल के पचास परसेंट अंकों को कैरी ओवर किया जाएगा और शेष पचास परसेंट का जो अंक है आपका इंटरनल असाइनमेंट और आपके प्रोजेक्ट के माध्यम से हंड्रेड परसेंट में आपको प्रोन्नत किया जाएगा। ये न्यूज़ है आपका सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट का। आगे हम आपको बताते हैं कितने semester एग्जामिनेशन में आपको आंतरिक मूल्यांकन के माध्यम से प्रोन्नत किए जाने वाले छात्रों की संख्या। प्रथम वर्ष के यदि हैं आप तो यहाँ पर चौवन, यहाँ पर आपको चौवन हज़ार सात सौ स्टूडेंट प्रथम वर्ष के वार्षिक परीक्षा, द्वितीय वर्ष के सेमेस्टर एग्जामिनेशन में यानी कि यहाँ पर दिया हुआ सतासी हज़ार नौ सौ तिरसठ छात्र तथा चतुर्थ सेमेस्टर चतुर्थ सेमेस्टर सेमेस्टर परीक्षा में अंठावन हज़ार पाँच सौ पंचानवे छात्र और कुल छात्रों की संख्या यहाँ पर दी हुई है दो लाख एक हज़ार दो सौ अंठावन। आंतरिक मूल्यांकन के माध्यम से इतने छात्रों को प्रोन्नत किया जाएगा, यानी कि प्रमोट इतने स्टूडेंट को किया जाएगा टोटल, जिसमें प्रथम वर्ष के, द्वितीय वर्ष के और अंतिम वर्ष के और यहाँ पर सेमेस्टर वाइज सभी स्टूडेंट का नंबर दे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आपको बता दें कि बैक पेपर वाले में आपका यहाँ पे हम बताते हैं कहाँ पे लिखा हुआ है, बैक पेपर के संदर्भ में भी आपको लिखा हुआ है।
आपको बैक पेपर के संदर्भ में भी आगे पढ़ने को मिल जाएगा, लेकिन हम आपको बता दें कि यदि आपको कोई भी समस्या है, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो यहाँ पर ब्लर थोड़ा दिख रहा था, तो हमने जो है कुछ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अलग अलग पार्ट में इसको बनाया है, लेकिन एक ये बाकायदे एक कंप्लीट यहाँ पर चार्ट पेपर में यूपीबीटीई द्वारा निकाला गया है। तो ऐसे में यदि आपको कोई चीज़ें छूट जा रही हैं तो ऐसा हो सकता है कि ये मेरी भी मिस्टेक हो सकती है। तो ऐसा में ऐसे में जो है आप कोई भी चीज़ आपको डाउट रहा है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में आप अपना आप अपना डाउट पूछे, हम आपके डाउट को सॉल्यूशन करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि सभी चीज़ों को आज यूपीबीटीई ने क्लियर कर दिया है। तो आप जो है अपनी समस्याएं यहाँ पर पूछ सकते हैं, बैक पेपर के संदर्भ में, स्पेशल बैक पेपर के संदर्भ में, प्रमोशन के संदर्भ में, और आपको कितने बैक आपके आए हैं उस संदर्भ में आपको कितने नंबर मिलेंगे इत्यादि जानकारी के लिए आप जो है हमारे पास कमेंट कर सकते हैं, जवाब आपको तुरंत दिया जाएगा। धन्यवाद।